माता रानिका अगला स्रोत ओम नमा चंडिकाई शिरी मारकंडे बोले जयन्ति मंगला काली भत्रकाली कपाली नी दूर्गा छमा सिव धात्री स्वाहा स्वात्वा आदी रूप से प्रसिद्ध जग दंबे आपको मेरा प्रानाम है समस्त प्रानियों के दुख दूर करने वाली चमुन्डे आपकी जय हो सब में वैस्त रहने वाली काली यात्री आपकी जय हो मधु तथा कैटव का हनन करने वाली और ब्राह्मा जी को बरदान देने वाली देवी आपको प्रानाम है हे देवी आप मुझे सुन्दर रूप दो, जय दो, यस दो, काम, क्रोत आदी, सत्रू का नास करो महीशासुर का नास करने वाली भक्तों को सुख देने वाली माता आपको प्रणाम है मुझे रूबदो जईदो यस्दो शत्रूओ का नास करो जै माता जी, जै माता जी, जै माता जी, हे रक्त वीच का बद करने वाला देवी और चंड मुंड का हनन करने वाली माता मुझे रूप दो, जै दो, यस दो, सत्रुव का नास करो, बिनास करो सुम निशुम तथा धुरुमक्च का मर्दन करने वाली देवी मुझे रूप दो, जै दो, यस दो, सत्रुव का बिनास करो हे देवी हम सब आपके चरणों की वंदना करते हैं, आप सबहग्य के देने वाली है, मुझे रूप दो, जै दो, यस दो, सत्रुव का बिनास करो पापो का नास करने वाली देवी मुझे रूप दो जाई दो यस दो सत्रो का बिनास करो। हे पापो का नास करने वाली देवी चंडी के जो पुरुष सर्वधा भक्ति पुर्वक आपके चरनों में नत मस्तक है। उन्हे रूप दो जाई दो यस दो सत्रो का नास करो। हे देवी आप मुझे सभग्या तथा आरोग्या और परमसुख दो रूप दो जाई दो यस दो सत्रो का बिनास करो। हे माता जो मुझे द्रेस करे उनका नास करे तथा मुझे बल दो रूप दो जाई दो यस दो सत्रो का बिनास करो। हे अम्भी के देवता तथा दावन दोनों ही आपके चरणों में अपना मस्तक जुकाते हैं, आप किरिपा करो, मुझे रूप दो, जाई दो, यस दो, सत्रों का बिनास करो। हे माते स्वारी अपने भक्तों को विध्यान, यस वसी और लक्षिनी वान करो, मुझे रूप दो, जाई दो, यस दो, तथा सत्रों का बिनास करो। प्रचन देतेयक के घमन को चूर करने वाली चंडी के सरन में आये मुझे रूप दो जई दो यस दो सत्रुव का नास करो। हे चतुर्भुजी अंबिके ब्रामा विश्नु आव सिवा से पुजीत पर्मेश्वारी मुझे रूप दो जई दो यस दो सत्रुव का नास करो। हे इंड्रा द्वारा सत्भाव से पुजीत पर्मेश्वारी मुझे रूप दो जई दो यस दो सत्रुव का नास करो। अपने प्रचन भुच दंडो से देतेयको नास करने वाली देवी मुझे रूप दो जई दो यस दो सत्रुव का नास करो। भक्तों का आनन देने वाली हे अंबी के मुझे रूप दो जई दो यश दो सत्रों का नास करो। स्रेष्ट फल और संपदा को प्राप्त होती है।